जय महाकाल। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, काफ़ी समय के बाद में, बानवे साल के बाद में बैसाख पूर्णमासी के दिन दर्शन होंगे सुंदर चंद्रमा के। बैसाख पूर्णमासी वाले दिन इस बार बहुत बड़ा योग बन रहा है। ग्रहण की स्थिति बहुत ही अच्छी रहने वाली है। साथ ही आपको मैं दो उपाय बताने वाला हूँ। ये दो उपाय आपको इस दिन ज़रूर करने हैं। इस दिन रात को चंद्रमा के दर्शन करना बहुत ही ज़रूरी है। आठ राशियाँ बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। सभी राशि वाले ये उपाय करें। पूर्णमासी के दिन चंद्रमा के दर्शन किए जाते हैं। शास्त्रों के हिसाब से कहा गया है कि पूर्णमासी की रात को जो व्यक्ति चंद्रमा के दर्शन करता है, वो निरोगी होता है, सुंदर होता है और साथ ही उनकी प्रत्येक मनोकामना पूरी हो जाती है। आपके शरीर में कोई ना कोई रोग लगा रहता है या आपके चेहरे पर कोई ना कोई परेशानी रहती है तो रात को चंद्रमा के, पूर्णमासी की रात को चंद्रमा के दर्शन ज़रूर करने हैं। चंद्रदेव को अर्घ दें, थोड़ा सा चंदन ले जाएँ, चंदन ले जाएँ और चंद्रदेव की किरणों में वो चंदन रख दें दूध डाल करके। चेहरे पर किसी भी प्रकार की कोई परेशानी है तो आप चंद्रमा के मंत्र का जाप करते हुए 108 बार और उस चंदन को चेहरे पर लगाइए, कभी भी कोई परेशानी नहीं आएगी। तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ आठ राशियों के बारे में और दो उपाय बताने वाला हूँ। देखो आपको क्या करना है, इस दिन प्रदोष काल में तुलसी माता के सामने दीपक जला करके, तुलसी माता के सामने दीपक जलाएँ और तुलसी माता की परिक्रमा करें और फिर तुलसी पत्र भगवान कृष्ण को समर्पित करने। भगवान के सामने सत्यनारायण भगवान की कथा पाँचों अध्याय आपको पढ़ने हैं और भगवान के सामने केले का फल आपको रखना है, जिससे आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी और वह केले का प्रसाद आपको खाना भी है। दूसरा उपाय है, इस दिन भगवान शिव का आपको अभिषेक करना है। खीर का प्रसाद भगवान शिव को समर्पित करना है। खीर का प्रसाद आपको ज़रूर बनाना है। भगवान शिव को समर्पित करना है, अभिषेक करना है पहले, फिर बेलपत्र चढ़ाने हैं और आग के जो पुष्प होते हैं वो भगवान शिव को समर्पित करने हैं। सफ़ेद आग के पुष्प मिल जाते हैं, सफ़ेद आग के ले लें, नहीं तो नीले आग के पुष्प ला करके भगवान शिव को समर्पित करने हैं। फिर खीर का प्रसाद चढ़ाएं और वहाँ पर दीपक जला करके ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करें। तो बट वृक्ष के नीचे पूर्णमासी के दिन जो महिलाएं बट वृक्ष के नीचे दीपक जला के परिक्रमा करती हैं और वहाँ पर प्रसाद चढ़ाती हैं, जो भी उनके मन में कामना होती है उनकी प्रत्येक इच्छा पूरी हो जाती है। इस दिन मेष राशि, मिथुन राशि, कर्क राशि, सिंह राशि, कन्या राशि, धनु राशि, मकर और कुंभ राशि, ये राशियां हैं जो इस दिन बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली। देवगुरु बृहस्पति, सूर्य, बुध, मंगल, इनकी बहुत ही अच्छी दृष्टियां हैं, जिनकी वजह से आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। तो आज का जो दिन है बहुत बड़ा दिन है, पूर्णमासी का जो दिन है। रात को चंद्रमा को अर्घ देते समय भगवान से प्रार्थना करनी है कि हे चंद्र देवता, हमारे ऊपर अपनी कृपा दृष्टि बना रखें। ओम चंद्रमासी नमः, इस मंत्र का आप जाप करना है। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।